हेलो बच्चों now today I will start class nursery Hindi subject okay so now everyone take out your Hindi book ठीक है? आप लोग सभी हिंदी बुक निकालिए, जिसमें आज हम मैं छोटी ई लिखूँगी अपने बुक पे, ठीक है? इसके पहले वाले वीडियो में मैंने कॉपी में छोटी ई लिखना सिखाया था, मैं दिखाऊँगी। इस तरीके से मैंने छोटी ई कॉपी में लिखवाई थी आप लोगों को, आज मैं बुक में कराऊँगी, ठीक है? आज मैं बुक में छोटी ई लिखाऊँगी, ठीक है? तो आप लोग सभी बुक अपना निकालो और page number six, page number six का मैं छोटी ई लिखाऊँगी, ठीक है? पहले हम देखेंगे छोटी ई से क्या होता है। छोटी ई से इमली, छोटी ई से इमली। तो आप लोग पहले इसमें यहाँ पे कलर कीजिएगा, ओके बच्चों? इसमें आप लोग कलर कीजिएगा इस इमली में, ठीक है? कोई भी कलर कीजिएगा, जिस तरीके से यहाँ पर किया हुआ है कलर, उस तरीके से यहाँ पर कलर कीजिएगा, ओके? Now let's start. छोटी ई, छोटी ई लिखने के लिए पहले हम क्या करते हैं बच्चों, कल मैं सिखाई थी आप लोगों को छोटी ई लिखना, आज फिर से मैं छोटी ई लिखा रही हूँ। तो पहले हम सर्वप्रथम पहले हम एक ऐसे कर कर एक लकीर तानेंगे, इसको कहते हैं सीधी रेखा, ठीक है? फिर एक सीधी रेखा तानूंगी, फिर यहाँ से एक मुड़ी हुई रेखा तानूंगी। इस मुड़ी हुई रेखा को क्या कहते हैं? इस मुड़ी हुई रेखा को कहते हैं बाई और मुड़ी हुई रेखा, ठीक है? एक बाई ओर होती है, एक दाई ओर होती है, लेफ्ट एंड राइट, ठीक है? तो मैं बाई और एक मुड़ी हुई रेखा खींची, ठीक है? फिर यहाँ पर देखो क्या कि मैं एक सीधी रेखा खींची, फिर एक बाई और मुड़ी हुई रेखा खींची, फिर एक दाई और मुड़ी हुई रेखा खींची। पहले एक सीधी रेखा खींची, एक बार इधर से मुड़ाई, एक बार इधर से मुड़ी, इसे कहते हैं मुड़ी हुई रेखा। इस मुड़ी हुई रेखा को मैंने दो बार किया, एक बाई ओर से, दूसरी दाई ओर से, ठीक है? फिर यहाँ पर देखो, फिर यहाँ पर मैंने एक सीधी रेखा खींची, सीधी रेखा खींचने के बाद एक इधर से एक बार मुड़ी हुई रेखा खींची, फिर इधर से एक मुड़ी हुई रेखा खींच कर इसको यहाँ से मैंने गोल कर दिया। ये मेरी क्या बन गई? छोटी ई बनी ना, देखो छोटी ई। इस तरीके से मैंने छोटी ई बनाया। फिर यहाँ पर एक सोई हुई रेखा खींचूंगी, इसे कहते हैं सोई हुई रेखा। फिर एक सीधी रेखा खींचूंगी, इसको स्ट्रेट लाइन कहते हैं, सीधी रेखा खींचूंगी। फिर इधर से एक बाई और मुड़ी हुई रेखा, फिर दाई और मुड़ी हुई रेखा, फिर इधर से यहाँ से गोल। ये मेरी क्या बन गई? छोटी ई। तो चलो बच्चों मेरे साथ बोलो, ये क्या हुआ? एक सीधी रेखा, सॉरी, सुई, सोई हुई रेखा। यहाँ से मैंने एक सीधी रेखा खींचा, फिर यहाँ से एक बाई और मुड़ी हुई रेखा खींचा। क्या खींचा? बाई और मुड़ी हुई रेखा। फिर एक दाई और मुड़ी हुई रेखा खींची, दाई और मुड़ी हुई रेखा खींची, फिर यहाँ से एक मैं गोल की, ठीक है। फिर सेम प्रोसेस में यहाँ करेंगे हम। यहाँ पर एक बोलो इसे क्या कहते हैं, क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं सोई हुई रेखा, इसे कहते हैं सीधी रेखा, इसे कहते हैं बाई और मुड़ी हुई रेखा, इसे कहते हैं दाई और मुड़ी हुई रेखा। फिर यहाँ से मैं इसको गोल कर दूँगी, ठीक है। इस प्रोसेस में मैं यहाँ पर छोटी ई लिखूँगी, ठीक है। आप लोग अपने बुक पे पेज नंबर सिक्स है, इस बुक पे आप लोग जिस तरीके से मैंने हाथ घुमाया है ठीक उसी प्रकार से पूरा यहाँ तक हाथ घुमाइएगा, फिर देख देख कर नीचे लिखना है आप लोगों को, ठीक है। तो नीचे लिखने के लिए कैसे करेंगे हम, एक सीधी रेखा खींची, सॉरी एक सोई हुई रेखा खींची खींची, उसके बाद एक सीधी रेखा खींची, फिर एक बाई और मुड़ी हुई रेखा खींची, फिर एक दाई और मुड़ी हुई रेखा खींची, फिर यहाँ से इसको गोल कर कर ऐसे कर दी। ये मेरा क्या बन गया, छोटी ई। तो आप लोग भी सेम क्या कैसे करोगे बोलो मेरे साथ। ये, ये क्या हुआ, सोई हुई रेखा, उसके बाद एक सीधी रेखा, इसके बाद एक मुड़ी हुई रेखा, बाई और मुड़ी हुई रेखा, उसके बाद दाई और मुड़ी हुई रेखा, उसके बाद यहाँ से इसको गोल कर देना। ये मेरा क्या बन गया बच्चों, छोटी ई। फिर अगेन ये मेरा बन गया सोई हुई रेखा, इसके बाद एक बार क्या बनाई, सीधी रेखा, इसके बाद इधर से एक बाई और मुड़ी हुई रेखा, फिर दाई और मुड़ी हुई रेखा, फिर यहाँ से गोल। ये मेरा क्या बन गया, छोटी ई। तो जिस तरीके से मैंने छोटी ई लिखाई, आप लोग ठीक उसी प्रकार मेरे जैसा अपने बुक पे बुक खोलिएगा। जैसे मैं यहाँ पर पहले हाथ घुमाई हूँ, सब में हाथ घुमाइएगा इस तरीके से कर कर सब में इसके ऊपर पहले आप लोग हाथ घुमाइएगा। हाथ घुमा घुमाने के बाद यहाँ पर ठीक देख देख कर लिखिएगा, ठीक है। आप लोगों का होमवर्क ये रहा। ओके बच्चों, पूरा यहाँ तक लिखकर मुझे व्हाट्सएप में सेंड कीजिएगा खींच कर। ओके बच्चों, तो आज मैं आप लोगों को छोटी ई लिखना सिखाई। छोटी ई से क्या होता है, इमली। इस इमली में आप लोगों को कलर करना है और यहाँ पर एक रंग मतलब देख देख कर लिखना है, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही। थोड़ा बहुत मैं आप लोगों को एक कविता पढ़ाना चाहूँगी नर्सरी के बच्चे को, तो आप लोग तैयार हो मेरे साथ बोलने के लिए?
तो आज मैं क्या पढ़ाऊँगी कविता? जो मैं आज आप लोगों को एक कविता पढ़ाऊँगी, उस कविता का नाम है हाथी राजा। ठीक है? मैं यहाँ पर कुछ पंक्तियाँ लिख कर रखी हूँ तो मैं आप लोगों को हाथी राजा एक कविता पढ़ाऊँगी। तो चलो बच्चों, मेरे साथ बोलो। हाथी राजा कहाँ चले, दुम हिला के कहाँ चले, मेरे घर भी आओ ना, हलवा पूरी खाओ ना, आओ बैठो कुर्सी पर, कुर्सी बोली चटर पटर चटर पटर। चलो मेरे साथ बोलो आप लोग भी। हाथी राजा कहाँ चले, दुम हिला के कहाँ चले, मेरे घर भी आओ ना, हलवा पूरी खाओ ना, आओ बैठो कुर्सी पर, कुर्सी बोली चटर पटर चटर पटर। ओके बच्चों, bye bye, take care, stay home, thank you.